आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कच्चे आम की ये मीठी सी recipe. आम का सीजन है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, एकदम ठंडा ठंडा टेस्टी टेस्टी मिलेगा खाने के लिए। आम के मुरब्बे की recipe में शेयर कर रही हूँ। तो दोस्तों, वीडियो देखते हुए आपको थोड़ी सी भी पसंद आती है तो एक लाइक तो बनता है, और चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुरू करते हैं। यहाँ पर लिया है मैंने 500 ग्राम कच्चा आम। कच्चे आम को सबसे पहले धो लेंगे और इसका पानी पोंछ करके हम सुखा लेंगे। किचन टॉवल से पानी को पोंछ सकते हैं। आम का स्किन निकाल देंगे, छिलका निकाल लेंगे और आम को हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। आप लंबा, गोल, छोटा, बड़ा अपने पसंद के टुकड़े इसके बना सकते हैं। अभी आम बहुत ज़्यादा पका नहीं है गुठली इसकी, तो आराम से चाकू से कट जाएगा। इस तरीके से काट ले। अगर गुठली हार्ड हो जाती है तो गुठली छोड़ देंगे और फिर हम चाकू से इस तरीके से काट सकते हैं। अपने पसंद से आम को कट कर सकते हैं। और यहाँ पर लिया है मैंने थोड़े से आइस क्यूब, क्योंकि आम मैं बाज़ार से लाई हूँ, हल्के से ये लूज हो रहे हैं, तो आइस क्यूब के अंदर आम को डाल देंगे और अच्छे से आइस क्यूब के अंदर इसे मिक्स कर देंगे और ढक्कन लगा करके इसे फ्रीजर के अंदर डाल देंगे और फिर एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। इससे क्या होगा, आम का टुकड़ा जो पिलपिला सा है वो टाइट हो जाएगा। अगर आम टाइट है तो ऐसे ही कट करने के बाद में थोड़ी देर के लिए आप धूप में डाल देना और फिर इसका हम मुरब्बा तैयार कर सकते हैं। तो बर्फ़ पिघल गया है, आम का टुकड़ा हार्ड हो गया है। अब क्या करेंगे, इसे बर्फ़ के पानी से निकाल लेंगे और इस तरीके से छन्नी में छान लेंगे। अब एक टॉवल पर डाल लीजिए और अच्छे से पानी इसका सुखा दीजिए। अच्छे से पानी पोंछ देंगे और पंखे के हवा में या फिर धूप में थोड़ी देर के लिए डाल देंगे ताकि इसका पानी जो है वो अच्छे से सूख जाए, इसकी नमी सूख जाए। क्योंकि आप छः आठ महीने के लिए स्टोर करते हैं aam ka murabba, तो इसमें नमी नहीं रहनी चाहिए। तो इस तरीके से अच्छे से पानी सुखा देंगे तो जल्दी से हवा से या धूप से ये सूख जाएगा, आम का टुकड़ा ड्राई हो जाएगा। तो इसे रख देते हैं सूखने के लिए और थोड़ी देर के बाद हम क्या करेंगे, उठा लेंगे और कढ़ाई में डाल देंगे। जिस बर्तन में मुरब्बा बनाना है उसमें डाल लीजिए और जितना आम का टुकड़ा है उतना ही क्वांटिटी में चीनी डाल देंगे। और एक नींबू लिया है, नींबू को काट लेंगे और आधा नींबू निचोड़ देंगे क्योंकि इसमें पानी नहीं डालना है। बीज निकाल करके निचोड़ दीजिए। आप गुड़ या मिश्री भी इसमें डाल सकते हो। आम पहले टेस्ट कर लीजिए, अगर मीठा है तो बराबर क्वांटिटी में sugar डाल सकते हैं और खट्टा है तो थोड़ा सा ज़्यादा डाल सकते हैं। और यहाँ पर एक चौथाई चम्मच छोटे चम्मच से मैंने नमक डाला है। अभी मैंने गैस पर इन्हें नहीं चढ़ाया है। ऐसे ही मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर 10 से 15 मिनट हम बाहर ही रहने देंगे। नींबू का रस डाला है इसलिए जल्दी से चीनी पिघलना शुरू हो जाएगा। जब इस तरीके से चीनी पिघलना शुरू हो जाए तो गैस पर हम डाल देंगे और बिल्कुल सिम फ्लेम रखेंगे गैस का और थोड़ी देर इस तरीके से हम चलाते रहेंगे, छोड़ेंगे नहीं, नहीं तो चीनी नीचे लग जाएगा। सिम फ्लेम पर चलाते रहे। आप थोड़ी ही देर में देखेंगे आम से पानी छूटना, चीनी पिघलना शुरू हो जाएगा। अब ढक्कन लगा करके मैं छोड़ देती हूँ क्योंकि चीनी पिघलना शुरू हो गया था। अब यहाँ पर अच्छी खासी चाशनी बन गई है, चीनी पिघल गया है और बीच बीच में हम चलाते रहेंगे इसे और चलाते हुए अच्छे से हमें इन्हें पकाना है। और यहाँ पर लिया है मैंने फ्लेवर के लिए चार हरी इलायची, इसे कूट करके तैयार कर लेंगे। और यहाँ पर एक जायफल लिया है जिसमें से थोड़ा सा इस्तेमाल मैंने किया हुआ है और इसे क्या करेंगे, थोड़ा सा कद्दूकस करके इसमें डाल देंगे या फिर इसका पाउडर हो तो भी डाल सकते हैं। तो इलायची को मैंने कूट करके डाल दिया है और ये जो जायफल है ये बारीक वाले कद्दूकस से थोड़ा सा घस देंगे इसमें से, यानी कि दो चुटकी, बहुत ज़्यादा डालेंगे तो कड़वाहट आ जाएगी। आप जायफल की जगह इसमें cinnamon stick को लेकर के ग्रेट करके डाल सकते हैं। जो फ्लेवर पसंद हो इसमें आप डाल लीजिए, ड्राई फ्रूट, इलायची, कोई एसेंस पसंद हो तो भी डाल लीजिए। और चलाते हुए हमें इन्हें पका लेना है और पकाते पकाते आप देख सकते हो एक तार की चाशनी इसमें बनने लगी है। इस तरीके से एक तार की चाशनी ही हमें बनाना है। जब इस तरीके से चाशनी चेक कर ले तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और जो आम के पीसेस हैं आप देख सकते हैं अच्छे से पक गए, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट दिखना शुरू हो गया है, कलर चेंज हो गया है। और जैसे जैसे ये ठंडा होगा चाशनी और गाढ़ी हो जाएगी। तो बहुत ज़्यादा चूल्हा पर ही आप इसे सुखा देंगे तो चिपचिपा सा हो जाएगा, दांत में चिपकेगा। तो इस तरीके से आम का मुरब्बा एक बार ज़रूर ट्राई करें। इस सीज़न में बहुत प्यारे प्यारे छोटे छोटे आम मिलते हैं, तो इसे एक बार ज़रूर बनाएं, ज़रूर खाएं। गर्मी गर्मियों की ये बहुत ही ब्यूटीफुल टेस्टी मीठी सी recipe है। तो इस recipe को देखते हुए अच्छी लगती है तो लाइक करना और अपने अपनों को शेयर करना और एक बार ज़रूर ट्राई करें, आम का मुरब्बा ज़रूर बनाएं। आप कहाँ से देख रहे हो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर लिखना। आम का मुरब्बा आप बनाते हैं तो कैसे बनाते हैं। तो मैंने आम के मुरब्बे की recipe शेयर की है, अच्छी लगती है तो इसे लाइक कर दीजिएगा। Bye bye.